हनुमानगढ़ जिले के सदर थाना पुलिस के अंदर मुकदमा नंबर 102 दिनांक तेईस तीन दो हज़ार चौबीस धारा आठ बटा पंद्रह बाईस पच्चीस उनतीस N D P S act के तहत दर्ज होता है। उसके बाद जो आरोपी होता है वह फरार हो जाता है। फिर एनडीपीएस प्रकरण में वांछित आरोपी पर इनाम भी घोषित किया जाता है। उस पर दस हज़ार रुपये इनाम घोषित किया गया था, क्योंकि वह लंबे समय से फरार चल रहा था और पुलिस के हाथ नहीं लग रहा था। इसी के क्रम में जिला विशेष टीम हनुमानगढ़ द्वारा मुकदमा नंबर 102 तेईस तीन दो हज़ार चौबीस में वांछित जो आरोपी है प्रहलाद बादू को दव्यस्त कर पुलिस थाना हनुमानगढ़ टाउन के सुपुर्द कर दिया है। यानी इस प्रकरण की जांच हनुमानगढ़ टाउन पुलिस के द्वारा की जा रही थी और सदर पुलिस थाना के अंदर इसका मुकदमा दर्ज है। आरोपी प्रकरण दर्ज होने के समय से फरार चल रहा था। यानी मार्च 2024 के अंदर मुकदमा दर्ज होता है, उसके बाद वह फरार हो जाता है, पुलिस के हाथ नहीं लगता है। पुलिस के द्वारा उसको ढूंढने का प्रयास होता है और जिला विशेष टीम हनुमानगढ़ के सहयोग से फिर आखिरकार यह दस हज़ार रुपये का आरोपी, दस हज़ार रुपये का आरोपी प्रहलाद वादू, जो कि रहने वाला कहाँ का है यह भी बताते हैं। प्रहलाद पुत्र भूपराम जाट, उम्र अड़तीस साल, निवासी वार्ड नंबर बारह, चोयला वाली, पुलिस थाना हनुमानगढ़ टाउन, यानी हनुमानगढ़ के नज़दीक चोहला वाली गांव का यह रहने वाला है आरोपी। अब पुलिस की गिरफ्त में आ चुका है। अब देखते हैं दस हज़ार रुपये का इनाम पुलिस के सर से किसे दिया जाता है। कलम न्यूज के लिए गुरुदेव सिंह सैनी की खास रिपोर्ट।